लिए हथियार दुश्मन ताक पर बैठा उधर, और हम भी है तैयार बैठे सीना लिए अपना इधर। खून से खेलेंगे होरी हर वतन मुश्किल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। देशभक्ति का जज्बा लिए देश की सेवा को समर्पित युवाओं के पास है अग्निवीर के जरिए मां भारती की सेवा करने का एक सुनहरा अवसर। आपके अग्निवीर बनने के सपने को साकार करने के लिए SSC maker लेकर आया है Agniveer Army बैच, जो देता है आपको अग्निवीर में 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो अग्निवीर में अपने 100% सिलेक्शन को सुनिश्चित करने के लिए आज ही ज्वाइन करें SSC maker का Agniveer Army बैच। अधिक जानकारी के लिए Download करें SSC maker ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, मैं मुकेश स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार Exam Finisher पे। सभी को गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब? एक बार सारे प्यारे बच्चे कमेंट करके बताएंगे कैसे हैं आप सब। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून सभी को, गुड आफ्टरनून भाई सभी को गुड आफ्टरनून। एक बार सारे प्यारे बच्चे कमेंट करके बताएं तो कैसे हो आप सब। ध्यान देना प्यारे बच्चों, जो ये सेशन चल रहा है हमारा दोपहर में एक बजे, ये सेशन उन सभी बच्चों के लिए जरूरी है जो भी बच्चे खास करके अग्निवीर में आर्मी क्लर्क की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं, Airforce या Navy की तैयारी कर रहे हैं मेरे भाई, उन सभी के लिए क्लास बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि अंदर इसके अंदर प्यारे बच्चों क्या पढ़ाया जाता है, इंग्लिश पढ़ाया जाता है, इंग्लिश, ठीक। और इन तीनों एग्जाम के अंदर क्या पूछा जाता है, इंग्लिश पूछा जाता है, इंग्लिश का पोर्शन पूछा जाता है, ठीक है ना। तो उसी कड़ी में ये आज का सत्रहवां क्लास है, यानी कि इससे पहले सोलह सेशन हो चुके हैं। किसी बच्चे ने नहीं देखी तो देख लेना मेरे भाई, डेली डेली क्लास से जुड़ा करो, हर एक क्लास लिया करो, क्लास मिस मत किया करो, ठीक। दूसरी बात मैं बता दे रहा हूँ आपको कि चैप्टर वाइज ऐप पे चल रहा है, SSC maker की ऐप पे जो अग्निवीर बैच आपके लिए चलाया जा रहा है मेरे भाई, उसमें जुड़े और चैप्टर वाइज पढ़ें। यहां से आप प्रैक्टिस करोगे तो आपका सिलेक्शन होगा ही होगा। चलिए तो एक बार सारे बच्चे, सारे प्यारे बच्चे सेशन को एक बार लाइक कर देंगे और एक बार शेयर कर देंगे। फिर आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। चलिए फिर आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। ध्यान देना, पूरा प्रैक्टिस सेट करना है। चलिए आते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे, question number one, question number one. चलिए आंसर कीजिए question number one, my windows look dash the garden, my windows look dash the garden, इसमें क्या आएगा फटाफट से बताओ, इसमें क्या आएगा? My windows look dash the garden, look dash the garden, फटाफट से बताओ यहाँ पे क्या आंसर आपको सही लग रहा है। My windows look dash the garden, यहाँ पे क्या आप लोगों को सही लग रहा है? सभी बच्चे आंसर जरूर देंगे भाई। लुक अपॉन आएगा।
लुक आउट ऑन आएगा, लुक इन आएगा कि लुक एट आएगा? जल्दी से बताओ मेरे को क्या आएगा। शाबाश, आंसर करो, आंसर करो, जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं आंसर करना है और सभी को पूरा सेशन जरूर से जरूर देखना। अब फटाफट से बताओ मेरे को क्या होगा इसका आंसर। लुक अपॉन होगा, लुक आउट ऑन होगा, लुक इन होगा कि लुक एट होगा? ध्यान देना प्यारे बच्चों, लुक अपॉन होगा, क्योंकि लुक अपॉन का मतलब होता है मतलब कि उसको वो करना, आ, आप बोल सकते हो जैसे उसको परसीव करना, नोटिस करना किसी चीज को, ठीक, परसीव करना, नोटिस करना, है ना, क्या करना, नोटिस। तो ये कह रहा है कि विंडो से आप जो है ना गार्डन को नोटिस कर सकते हो। विंडो से क्या कर सकते हो प्यारे बच्चों, आप गार्डन को नोटिस कर सकते हैं, विंडो से आप लोग गार्डन को नोटिस कर सकते हैं, ऐसा ये कहना चाह रहा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे आओ, अब सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर टू का आंसर करो। चलो शाबाश, क्वेश्चन नंबर टू पे आएंगे और क्वेश्चन नंबर टू का आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू जल्दी से बताएंगे सारे प्यारे बच्चे, क्वेश्चन नंबर टू का answer. Question number two, the reward was not commensurate dash the work done by us. The reward was not commensurate dash the work done by us. तो ध्यान आपको क्या रखना प्यारे बच्चों, ये जो कॉमेंसुरेट वर्ड है ना, कॉमेंसुरेट का मतलब होता है सूटेबल, ठीक। इसके साथ में प्रेपोजिशन बतानी है क्या आती है, कौन सी प्रेपोजिशन इसके साथ में यूज होती है। अब जल्दी से बताओ इसके साथ में कौन सी प्रेपोजिशन आपको यूज होगी, जल्दी से बताएंगे सारे प्यारे बच्चे, फटाफट से बताओ। चलो क्या आएगा कॉमेंसुरेट के साथ में, कौन सी प्रेपोजिशन आएगी? कॉमेंसुरेट फॉर होगा, कॉमेंसुरेट ऑन होगा, विद होगा कि अपॉन होगा? चलो बताओ शाबाश क्या होगा। कॉमेंसुरेट के साथ में कौन सी प्रेपोजिशन आप लोगों को सही लग रही है, एक बार फटाफट से सारे प्यारे बच्चे आंसर को ध्यान देना। कॉमेंसुरेट के साथ में विद प्रेपोजिशन आती है, विद कौन सी प्रेपोजिशन आती है प्यारे बच्चों, विद प्रेपोजिशन आती है। कॉमेंसुरेट विद का मतलब होता है उसके साथ में सुटेबल नहीं है, है ना, उसके साथ में क्या नहीं है प्यारे बच्चों, सुटेबल। अब यहाँ पे सेंटेंस ही क्या कह रहा है, the reward, जो रिवॉर्ड दिया गया वॉज not commensurate, वो सुटेबल नहीं था, किसके हिसाब से, by the work done by us, यानी कि जो हमने काम किया उसके अकॉर्डिंग रिवॉर्ड कुछ अच्छा मिलना चाहिए था, वैसा रिवॉर्ड हमें नहीं मिला, ऐसा ही कहना चाह रहा, ठीक। तो कॉमेंसुरेट के साथ में ध्यान दे, देना प्यारे बच्चों, कौन सी प्रेपोजिशन आती है, कौन सी प्रेपोजिशन आती है मेरे भाई, कौन सी प्रेपोजिशन आएगी, विद आएगी, विद। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आज का, द चेयरमैन इज इल, जो चेयरमैन हो बीमार है, and and will have to dash the meeting for a few days. अब जो चेयरमैन है वो बीमार है, and will have to dash the meeting for a few days, और उसको मीटिंग्स को कुछ दिनों के लिए डैश करना पड़ेगा। अब क्या करना पड़ेगा, मान लो चेयरमैन है, चेयरमैन क्या है भैया, वो मीटिंग करता है, अब वो बीमार पड़ गया, अब वो बीमार पड़ गया तो ये कह रहा है कि उसको अब मीटिंग कुछ दिनों के लिए डैश करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी बताओ अब? Put on, put off, put double off या फिर पुट अवे, बताओ क्या करना पड़ेगा? यानी कि पोस्टपोन करना पड़ेगा, टालना पड़ेगा, कैंसिल करनी पड़ेगी। तो प्यारे बच्चों उसके लिए सही जवाब क्या होगा बताओ शाबाश? पुट ऑन होगा, पुट ऑफ होगा, पुट अवे होगा कि पुट ओ डबल एफ होगा? जल्दी से बताओ, ध्यान देना प्यारे बच्चों, put off, P U T O double F is the correct answer. इसका राइट आंसर क्या होगा? Put off, put off, put off, ठीक है ना। तो डी वाले सारे के सारे सही, जिन्होंने भी डी आंसर किया है वो सारे के सारे सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। Question number four, I do my work dash carefully to make mistakes. मेरे प्यारे बच्चों ये कह रहा है कि मैं अपने काम को इतना ध्यान से करता हूं, इतना ध्यान से करता हूं कि कहीं मिस्टेक्स ना हो जाए, कहीं मिस्टेक्स ना हो जाए। अब जल्दी से बताओ यहाँ पे कौन सा वर्ड सुटेबल होगा? So carefully, very carefully, too carefully या more carefully, which one is the correct answer for this question? जल्दी से बताओ शाबाश क्या आएगा? I do my work so carefully, very carefully, too carefully या मोर केयरफुली। देखो तो एक बार क्या आएगा शाबाश, सभी प्यारे बच्चे आंसर करेंगे, सभी बच्चे एक बार आंसर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे कौन सा आंसर आप लोगों को सही लग रहा है? देखो एक बार शाबाश, करो करो करो, कोशिश करो शाबाश, क्या आएगा? सो केयरफुली आएगा, वेरी केयरफुली, टू केयरफुली कि यहाँ पे मोर केयरफुली आएगा? बताओ शाबाश। चलो हम्म, करो करो आंसर करो भाई, आंसर करते रहो, आंसर करते रहो, आंसर करते रहो। चलो शाबाश, ध्यान देना प्यारे बच्चों, एक बात का आप सभी बच्चे ध्यान रखेंगे कि एक होता है सो, सो के साथ में पेयर होता है दैट, सो के साथ में पेयर होता है प्यारे बच्चों दैट का, ठीक है। और एक होता है T double O, T double O के साथ में टू, टू के साथ में पेयर होता है टू प्लस वर्ब की base form, to plus verb की बेस फॉर्म का एक नाम होता है प्यारे बच्चों इन्फिनिटिव। क्या नाम होता है? इन्फिनिटिव नाम होता है, इन्फिनिटिव। क्या नाम होगा मेरे भाई? इन्फिनिटिव। तो ये पेयर होता है, या तो सो that का पेयर होता है या टू प्लस टू के साथ में टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म का पेयर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे कि टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म है, ठीक। वर्ब की बेस फॉर्म क्या होती है मेरे भाई? जिस वर्ब की फॉर्म के साथ में कोई छेड़खानी नहीं होती। जैसे एक गो वर्ब है, मान लो आपका एग्जांपल दे दे रहा हूं, मान लो ये गो वर्ब है, ठीक। अगर इसको आप क्या करोगे प्यारे बच्चों, इसको अगर आप इसकी फर्स्ट फॉर्म देखोगे तो क्या हो जाएगी? गो और गोज हो जाएगी, ठीक है। सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी प्यारे बच्चों? इसकी वेंट हो जाएगी। थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? गोन हो जाएगी, ठीक। और आईएनजी फॉर्म क्या हो जाएगी? आईएनजी फॉर्म हो जाएगी गोइंग। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो गो है ना, ये वर्ब की बेस फॉर्म है, यानी कि कोई भी वर्ब जहां से निकलती है बनती है उसको वर्ब की बेस फॉर्म बोला जाता है, ठीक। गो और गोज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई, ये वर्ब की सेकंड हो गई, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गई और ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म हो गई, आईएनजी, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना प्यारे बच्चों।
कि टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म को हम लोग इन्फिनिटी बोलते हैं और ये पेयर बनता है किसके साथ में, टू के साथ में। अब यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होगे तो टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म है तो पेयर बनेगा टी डबल ओ के साथ में, यानी कि टी डबल ओ के साथ में। C is the correct answer. इसका सही जवाब क्या हो जाएगा मेरे भाई, सी होगा। सी वाले सारे के सारे सी हैं, जिन्होंने भी सी आंसर किया वो सारे के सारे सी हैं। चलिए आगे बढ़ जाता हूँ, क्वेश्चन नंबर फाइव पे आता हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर कर दो तो सारे प्यारे बच्चे। This is the dash chosen for the hospital complex to be built next month. अब ये डैश है जिसको चुना गया है हॉस्पिटल बनाने के लिए और अगले महीने तक हॉस्पिटल बनना बहुत ज्यादा मुश्किल है। अब जल्दी से बताओ, आप कल को मान लो कोई स्कूल बनाते हो, बिल्डिंग, हॉस्पिटल बनाते हो, कुछ भी बनाते हो, तो आप सबसे पहले जमीन खरीदते हो, है ना, उसके लिए जमीन अलॉट, अलॉट करवाते हो कि भैया यहाँ पे हम स्कूल कॉलेज हॉस्पिटल जो भी है वो बनाएंगे। अब उसको क्या कहेंगे ये बात बता दो, उसको आप लोग क्या कहोगे, क्या कहोगे, एरिया कहोगे, लोकेलिटी कहेंगे, साइट कहेंगे, S I G S T वाला साइट या एस I T E वाला साइट, जल्दी से बताओ क्या कहेंगे उसको। हम्म, जल्दी से बताओ उसको क्या कहेंगे, फटाफट से बताओ उसको क्या कहेंगे। एरिया कहेंगे भैया, एरिया नहीं कहेंगे, ध्यान देना, एरिया नहीं कहेंगे, लोकेलिटी भी नहीं कहेंगे, है ना। अब S I G S T का मतलब होता है नजारा, क्या होता है मेरे भाई, नजारा होता है, नजारा। और S I T E is the correct answer. वो साइट होती है प्यारे बच्चों, क्या होगा, साइट होगी, एस I T E वाले सारे के सारे सी हैं। जो भी आंसर कर रहे हैं एस I T E वो सारे के सारे सी हैं। चलिए आगे बढ़ता हूं, और आगे बढ़ा तो आया क्वेश्चन नंबर छह। आगे बढ़ा तो प्यारे बच्चों आया क्वेश्चन नंबर छह, जो कि क्वेश्चन है मेरे भाई वॉइस का, वॉइस का क्वेश्चन है ना, हाँ, जो कि वॉइस का क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन है ना जो प्यारे बच्चों, ये वॉइस का क्वेश्चन है। चलिए सारे प्यारे बच्चे आंसर करेंगे, वॉइस का क्वेश्चन है। They made him the president of the club, उन्होंने उसको प्रेसिडेंट बना दिया, क्लब का प्रेसिडेंट बना दिया, उन्होंने उनको क्लब का प्रेसिडेंट बना दिया। चलिए अब इस वॉइस को चेंज कीजिए तो एक बार, एक बार सारे प्यारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, इसको वॉइस को चेंज करके दिखाएंगे, एक बार करके बताएंगे वॉइस चेंज। चलो शाबाश करो, चलिए शाबाश करो। They made him the president of the club, उसे जो है ना क्लब का प्रेसिडेंट बना दिया गया, उसे क्लब का प्रेसिडेंट बना दिया गया। देखो तो एक बार क्या आएगा, कैसे आएगा, देखो शाबाश। देखो प्यारे बच्चों, मैं आपको एक बात बताता हूं, चाहे कोई बिगिनर है, शुरुआती बच्चा तो भी ध्यान से सुनेगा। जब कभी भी आप वॉइस का क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे ना, वॉइस का, तो सबसे पहले आपको वर्ब को ढूंढना है। किसको ढूंढोगे प्यारे बच्चों? वर्ब को ढूंढोगे। अब यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होगे तो मेड यहाँ पे वर्ब है, जो कि वर्ब की सेकंड फॉर्म है। वर्ब को ढूंढो, उसकी फॉर्म ढूंढो, कौन सी फॉर्म है। हमें पता चला सर वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। फिर उसका सब्जेक्ट ढूंढना प्यारे बच्चों, दे क्या हो जाएगा, इसका सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। फिर वर्ब से क्या या किसी का जवाब मांगो, they made हुम, किसको बनाया, हिम को बनाया, ये ऑब्जेक्ट हो गया भैया, ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब जब आप एक्टिव से पैसिव जाओगे तो इस ऑब्जेक्ट को उठा के सब्जेक्ट बना दोगे। हिम का सब्जेक्टिव केस ही होता है, ये काटा मारो, ये काटा मारो, ठीक ही हो गया, ठीक है, ये काटा मारो। एक ही ऑप्शन था प्यारे बच्चों, एक ही ऑप्शन। और फिर भी और डिटेल में जानना है तो हमेशा ध्यान रखना, अगर कहीं पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिख रखी है तो उसका पैसिव बनता है is M R plus verb का थर्ड फॉर्म, ठीक है। अगर कहीं पे वर्ब की सेकंड फॉर्म लिख रखी है तो उसका पैसिव बनता है वॉज वर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। अगर कहीं पे, ये बात नोट कर लो प्यारे बच्चों, अगर कहीं पे हैज have plus verb की थर्ड फॉर्म लिख रखी है तो उसका पैसिव बनता है क्या, उसका पैसिव बनता है हैज have plus में बीन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये कॉमन सी बातें हैं, इनका आपको ध्यान रखना है, ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ बातें बता दे रहा हूं मैं आपको, ठीक। देखो इसके अलावा भी मैं आपको कुछ बातें मैं बता दे रहा हूं, कुछ बातें मैं बता दे रहा हूं। इसके अलावा देखो कुछ बातें और बता दे रहा हूं। अगर कहीं पे वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखी है तो उसका पैसिव क्या बनेगा, वॉज या वर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। अगर कहीं पे लिखा है हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म तो उसका पैसिव क्या बनेगा, हैड बीन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक। तो इन चीजों का आपको ध्यान रखना है। अब अपने अगर क्वेश्चन पे आओगे तो आप देखोगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखा था क्या, यहाँ पे लिखा था वर्ब की सेकंड फॉर्म जो कि वॉज मेड, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सत्रह, ये भी वॉइस का क्वेश्चन है। चलिए कीजिए आंसर क्वेश्चन नंबर सत्रह का। क्वेश्चन नंबर सत्रह भी अपना वॉइस का क्वेश्चन है, आंसर करेंगे सारे प्यारे बच्चे क्वेश्चन नंबर सत्रह। चलिए, they will have to do the work sincerely, they will have to do the work sincerely, इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताओ, इसका राइट आंसर क्या, चलो they will have to do the work sincerely, इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताओ, शाबाश, इसका राइट आंसर क्या होगा, they will have to do the work sincerely. चलिए करो करो कोशिश, शाबाश, आंसर करने की कोशिश क्या करो भाई, सारे बच्चे जितने बच्चे जुड़े हुए हैं आंसर करने की कोशिश क्या करो आप सब, ध्यान देना प्यारे बच्चों। विल हैव टू लिख रखा है, ठीक, will have to do, do यहाँ पे वर्ब है, to do what, to do what the work, work क्या हो जाएगा, इसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान आपको क्या रखना प्यारे बच्चों, ऑब्जेक्ट को उठा के सब्जेक्ट बनाना है, तो द वर्क सब्जेक्ट बनेगा, द वर्क सब्जेक्ट बनेगा, the work, the work, the work, ठीक। अगर कहीं पे विल हैव टू या सेल हैव टू ऐसे लिख रखा है ना, will have to, will have to, तो मेरे भाई इसका पैसिव बनता है will have to be done, will have to be plus verb का third form, to be plus verb का थर्ड फॉर्म, ये उसका पैसिव बनता है, ये पैसिव बनता है, ध्यान देना ये पैसिव बनता है, ठीक। अब यहाँ पे आप देखोगे तो वर्क सब्जेक्ट बन जाएगा, will have to be done, देखो एक ही ऑप्शन में है will have to be done, देखो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, to be done, C is the correct answer. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, इसका राइट आंसर होगा अपना सी। सी वाले सारे के सारे सी जिन्होंने भी आंसर सी किया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Question number eight, did the sound disturb you, ये भी वॉइस का क्वेश्चन है, ये बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए आंसर कीजिए सारे बच्चे एक बार। Did you, did the sound disturb you, क्या जो साउंड आती है वो उसने आपको डिस्टर्ब किया? चलो करो answer. Did the sound disturb you, जो साउंड आई थी उसने आपको क्या डिस्टर्ब किया कि नहीं किया, जल्दी बताओ। अब की बार ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, ध्यान आपको एक बात का रखना प्यारे बच्चों, अगर एक्टिव वॉइस में इंटेरोगेटिव है तो पैसिव वॉइस में भी क्या रहेगा, पैसिव वॉइस में भी इंटेरोगेटिव रहेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना। एक्टिव में इंटेरोगेटिव तो पैसिव में इंटेरोगेटिव। अब इसका चेंज करो, वॉइस चेंज करो, आप सभी लोग इसका वॉइस चेंज करेंगे। ध्यान आपको क्या रखना दो बातों का, अगर एक्टिव में लिख रखा है डू या डज, अगर एक्टिव में डू या डज लिख रखा है तो इसका पैसिव बनेगा is am are plus verb का थर्ड फॉर्म। इसका पैसिव क्या बनेगा, is am are plus verb का थर्ड फॉर्म। अगर अपना एक्टिव में लिख रखा है डिड तो इसका पैसिव बनेगा वॉज वर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या बनेगा मेरे भाई, वॉज वर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसका पैसिव ये बनेगा। ये बातें ध्यान रखना। अब यहाँ पे लिख रखा है डिड तो वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी, ठीक, वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी यानी कि वॉज या वर, वॉज या वर आएगा। अब डिस्टर्ब यहाँ पे वर्ब है, डिस्टर्ब हुम, किसको डिस्टर्ब करता है, यू हो गया यहाँ पे ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो यू के हिसाब से वर आ जाएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि you subject बनेगा ना, जब आप एक्टिव से पैसिव जाओगे तो ऑब्जेक्ट को उठा के सब्जेक्ट बना दोगे। अब you subject बनेगा, वर यू आएगा काटा मारो, डिड यू काटा मारो, were you disturbed, were plus verb की third form, B is the correct answer. Were plus verb की थर्ड फॉर्म आएगा यानी कि बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, बी वाले सारे के सारे सही हैं जिन्होंने भी आंसर बी किया, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते तो आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे, जो कि नरेशन का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर नाइन है अपना नरेशन का क्वेश्चन। चलिए डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन है, चेंज कीजिए तो एक बार नरेशन का क्वेश्चन है, चेंज करने की कोशिश करो एक बार। चलो शाबाश, मैं साइड हो रहा हूँ, चलो आप चेंज करो इस क्वेश्चन। आरती सेड, आरती ने कहा I am in a hurry today, I am in a hurry today, मैं थोड़ी जल्दी में हूँ, मैं थोड़ी जल्दी में हूँ, I am in a hurry today. करो चेंज इसको, शाबाश, चेंज करो। Aarti said I am in a hurry today, क्या आएगा जल्दी से बताओ, करो चेंज, शाबाश, बहुत बढ़िया। हम्म, कोशिश करते रहो प्यारे बच्चों, कोशिश करते रहो, क्वेश्चन होगा आज नहीं तो कल होगा, टेंशन मत लो, मन लगा के बस आप लोग आगे बढ़ते रहो, काम करते रहो, ठीक, जो काम आपका है वो काम करते रहो, ठीक। चलिए अब आंसर कीजिए। देखो मेरे भाई, कभी भी नरेशन का क्वेश्चन करने चलो ना, कभी भी आप लोग जब भी नरेशन का क्वेश्चन करो तो सबसे पहले आप ये देखा करो ये सेंटेंस किस टाइप का है। हमने देखा सर सेंटेंस तो असर्टिव टाइप का सेंटेंस है। सर नहीं पता असर्टिव क्या होता है। असर्टिव का मतलब होता है प्यारे बच्चों असर्ट करना, डिक्लेयर करना, यानी कि जब हम अपनी बात किसी को बताते, सामने वाले को बताते हैं तो इसको बोला जाता है असर्टिव सेंटेंस, ठीक। अब यहाँ पे ये कह रहा है कि मैं जल्दबाजी में हूँ, आज मैं थोड़ी जल्दी में हूँ, ये अपनी बात सामने वाले को बता रहा है, इसका मतलब असर्टिव सेंटेंस है।
जब भी सेंटेंस असर्टिव हो ना मेरे भाई, और इस साइड में सैड लिखा हो ना, तो सैड का सैड लिख देना, ठीक, सैड का सैड लिख देना। और अगर सैड टू लिखा हो तो सैड टू को किसमें बदल देंगे प्यारे बच्चों, टोल्ड में बदल देंगे। किसमें बदल देंगे, टोल्ड में बदल देंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए सैड है तो सैड का सैड रहेगा, ठीक है। कोमे के नाम का दैट लग जाएगा, दैट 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 दैट, ठीक है। अगर यहाँ पे फर्स्ट पर्सन लिख रखा है बोले तो आई या वी लिख रखा है, वो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट होगा। आरती के हिसाब से क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, आई नहीं आएगा, शी आएगा, शी आएगा। और एम, एम है तो किसमें चेंज हो जाएगा, वोज में। ध्यान देना, अगर वहां पे लिख रखा इज एम आर तो वो चेंज हो जाएगा किसमें प्यारे बच्चों, वोज वर। वो तो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट देखो वो जाएगा कि वर आएगा। यहाँ पे सी के हिसाब से वो जाएगा, ठीक है भाई। एक ही ऑप्शन में सही था ए में, और सभी ऑप्शन ही गलत थे, और सभी तो ऑप्शन ही गलत थे, यानी कि एक ही ऑप्शन में सही था जो ऑप्शन था प्यारे बच्चों ए। लगाएंगे निशान, आगे बढ़ जाएंगे, क्वेश्चन नंबर टेन पे आएंगे। Question number ten, he said how cruel of him. इसने कहा कि कितना क्रूअल है वो, कितना निर्दयी है, कितना निर्दयी है। चलिए इसका नरेशन चेंज कीजिए। उसने कहा कि कितना निर्दयी है वो। चलिए इसका नरेशन आप सभी लोग चेंज कीजिए, नरेशन चेंज कीजिए। चलो शाबाश, चलो चलो शाबाश, आंसर करो, चलो शाबाश। अब ध्यान देना, he said how cruel of him, प्यारे बच्चों एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, ठीक है। उसने रिमार्क किया कि यार कितना वो है, ठीक है ना, हाउ क्रूअल ऑफ हिम, ठीक है। तो क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, कॉमे के नाम का दैट लिखेंगे, दैट लिखेंगे, दैट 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 लगा दिया, दैट लगा दिया। दैट इज नहीं भैया, दैट इज नहीं भैया, that it was very cruel of him, वो बहुत ज्यादा क्रूअल था। सी ऑप्शन सही है प्यारे बच्चों, सी ऑप्शन सही है, सी वाले सारे के सारे सही हैं, सी वाले। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह अपना वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है, ओ डब्ल्यू एस बोले तो one word substitution, one word substitution, ठीक। स्पोकन और डन विदाउट प्रिपरेशन, कोई ऐसा काम जो प्यारे बच्चों बिना किसी प्रिपरेशन के किया गया है, बिना किसी तैयारी के किया गया है, उसको क्या कहेंगे, जल्दी से बताओ। कोई ऐसा काम जो बिना तैयारी के किया गया है उसको क्या कहेंगे, जल्दी से बताओ। उस काम को आप लोग क्या कहोगे जो आपने बिना तैयारी के किया, बिना तैयारी के किया, जल्दी से बताओ। हम्म बताओ बताओ शाबाश। बिना तैयारी के काम किया आपने, बिना तैयारी के, बताओ उसको क्या कहेंगे, बताओ बताओ शाबाश। ध्यान देना, उसको क्या कहेंगे मेरे भाई। देखो एक्सोनरेट का मतलब तो क्या होता है प्यारे बच्चों, देखो इनडेलिबल मतलब जिसको मिटाया ना जा सके, जिसको कांट बी रिमूव्ड।
जिसको मिटाया ना जा सके, ठीक है भैया। एफिमेरल का मतलब होता है टेम्परेरी, जो टेम्परेरी होता है, ठीक है। Extempore is the correct answer. Exonerate का मतलब बरी कर देना, किसी को बरी कर देना, ठीक। ध्यान रखना प्यारे बच्चों, इसका राइट आंसर क्या होगा, बी, बी वाले सारे के सारे सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। One who plays for pleasure rather than as a profession, एक ऐसा इंसान जो खुशी के लिए कोई काम करता है बजाय कि उसका प्रोफेशन, प्रोफेशन नहीं है, वो खुशी के लिए कोई काम करता है, उसको क्या कहेंगे, प्लेयर कहेंगे? नहीं सर, प्लेयर कहाँ पे कहेंगे, परफॉर्मर नहीं, एक्टर नहीं मेरा भाई, एमेच्योर कहेंगे। इसका मतलब होता है शौकीन। इसका मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों, शौकीन, जिसका शौक होता है, जिसका शौक होता है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह आ गया ना, हाँ। क्वेश्चन नंबर तेरह, transform the following sentence into negative sentence. इस सेंटेंस को नेगेटिव फॉर्म में आपको चेंज करना है, नेगेटिव फॉर्म में चेंज करना है। A true man is always right. ऐसे क्वेश्चन मैंने कल भी करवाए थे आप लोगों को, परसों परसों करवाए थे शायद, है ना, परसों की क्लास में एक क्वेश्चन मैंने करवाया था, a true man is always right, ठीक। इसका चेंज होगा, मैंने आपको बताया था ऑलवेज चेंज होता है किसमें प्यारे बच्चों, ऑलवेज का नेगेटिव नेवर होता है, नेगेटिव होता है, ठीक। तो यहाँ पे नेवर एक ही ऑप्शन में है, बी लगाओ निशान, आगे बढ़ जाओ, सोचना ही नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आएंगे। अब की बार वाला सेंटेंस कंपाउंड सेंटेंस में बदलना है, कंपाउंड सेंटेंस में, ठीक। मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे दे रहा हूँ, कंपाउंड सेंटेंस में बदलना है, कंपाउंड सेंटेंस में बदलना, ठीक। किस सेंटेंस में बदलना है, कंपाउंड। अब कंपाउंड सेंटेंस में कौन सा सेंटेंस होता है कंपाउंड सेंटेंस प्यारे बच्चों, कंपाउंड सेंटेंस कौन सा होता है बता सकते हो क्या, बताओ पहले तो ये बात बताओ। कंपाउंड सेंटेंस में कोऑर्डिनेट कंजंक्शन आएगी, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन कौन सी कंजंक्शन आएगी, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन आएगी, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन कौन सी होती है sir, coordinate conjunction, fan boys, or, and, nor, but, or, yet, तो, ठीक। ये कंजंक्शन कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होती है। अगर ये कंजंक्शन आई तो समझ जाना वो कोऑर्डिनेट सॉरी कंपाउंड सेंटेंस है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो बट आ गया, लेकिन यहाँ पे आया नहीं आया नहीं आया नहीं आया, और किसी में नहीं आया, सिर्फ एक ही ऑप्शन में आया, एक ही ऑप्शन में आया। तो प्यारे बच्चों इसका राइट आंसर ए होगा। लगाएंगे निशान, आगे बढ़ जाएंगे, आगे बढ़ जाएंगे, आगे बढ़ जाएंगे, आगे आगे बढ़ने से पहले बता दे रहा हूँ, चैप्टर वाइज अपना चल रहा है ऐप पे, और इस बैच से जुड़ो और अपने सिलेक्शन को पक्का करो प्यारे बच्चों, क्योंकि चैप्टर वाइज पढ़ना जरूरी है। यूट्यूब पे यहाँ पे फिर प्रैक्टिस करोगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए। चलिए अब आते हैं पैसेज पे। आज का जो पैसेज है इसको भी आज हम कर लेते हैं, पैसेज को भी, ठीक। इसके अंदर अपना जो है कितने पैराग्राफ है प्यारे बच्चों, दो पैराग्राफ है, दो नहीं भैया तीन पैराग्राफ है, तीन पैराग्राफ, फिर क्वेश्चन पे आएंगे, ठीक है ना। चलिए तो मैं ही पढ़ाऊंगा आप लोगों को, आप लोगों को मैं ही पढ़ाऊंगा, मैं ही पढ़ाऊंगा। चलिए देखते हैं, करें शुरुआत या आप पहले पढ़ोगे? देखो तो एक बार, आप पहले पढ़ने का मूड है कि मैं शुरुआत कर दूं, मैं शुरुआत कर दूं। देखो तो एक बार मूड है कि मैं शुरुआत कर दूं, देखो एक बार, शाबाश, थोड़ा सा देख लो एक बार।
देख लो एक बार करना है तो। चलिए फिर मैं ही पढ़ा देता हूँ। देखो भाई, माई हार्ट ग्रीव्ड, ग्रीव्ड का मतलब होता है मेरे भाई गहरी उदासी छा जाना, गहरी उदासी छा जाना, गहरी उदासी छा जाना, ठीक। मेरे मन में जो है गहरी उदासी हो गई थी जब I read the other day a news, जब दूसरे दिन मैंने एक न्यूज़ सुनी, क्या कि more than two thirds of the elderly, कि जो बड़े बुजुर्गों की ये बात हो रही है कि ज़्यादातर टू थर्ड, मतलब कि ज़्यादातर more than two thirds of the elderly, मतलब कि जो बड़े बुजुर्ग लोग हैं उनमें उनकी टोटल संख्या का टू थर्ड जो है ना वो इग्नोर किया जा रहा है in their twilight years. Twilight का मतलब लगभग लास्ट के जो साल होते हैं ना प्यारे बच्चों, आखिरी के साल होते हैं उसमें, उसमें उनको इग्नोर किया जाता है। दे आर आइसोलेटेड, उनको अलग कर दिया जाता है बाय their own children, खुद के ही बच्चों के द्वारा, एंड आर एक्सपीरियंसिंग लोनलीनेस, वो बेचारे अकेले हो जाते हैं इन their present lives, वो अपनी ज़िंदगी में अकेले हो जाते अकेले, ठीक ठीक है। Most of them say they are not being respected, ज़्यादातर तो यही बताते हैं कि उनको रिस्पेक्ट नहीं मिलती है, और given good treatment by their family, और परिवार के द्वारा अच्छा ट्रीटमेंट भी नहीं दिया जाता, और सोसाइटी या फिर सोसाइटी के द्वारा, and they are being discriminated, और उनका भेदभाव होता है against in their old age, मतलब कि बुढ़ापे में, बुढ़ापे में, ठीक है। Majority of the elderly attributed their loneliness. अब क्या हो गया प्यारे बच्चों, जो मेजोरिटी है ना जो एल्डरली लोगों की, वो क्या है, लोनलीनेस में, मतलब कि अलग रहते हैं, to no or little interaction with family member, यानी कि वो फैमिली मेंबर्स के साथ में या तो ना के बराबर इंटरेक्शन होता है या बहुत कम इंटरेक्शन होता है, ठीक। With fast changing socio economic, अब इतनी चेंजिंग हो रहा है मेरे भाई समाज के अंदर सिनेरियो में, ग्रोइंग न्यूक्लियर फैमिली हो रही है, न्यूक्लियर मतलब जो कि जो अलग हो गई, पहले ज्वाइंट फैमिली होती थी अब न्यूक्लियर हो गई, मतलब सेपरेट परिवार हो रहे हैं, ठीक है। And changing value systems, changing value systems भी हो गया है, मतलब कि वैल्यू अब चेंज हो गई है, चेंज हो गई है। The needs of the elderly have also change, अब बेचारों की जो ज़रूरतें हैं बूढ़ा बूढ़े लोगों की, उनकी ज़रूरतें भी चेंज हो चुकी हैं। The need, the most common problems that the elderly face are, अब सबसे जो कॉमन प्रॉब्लम है जो बड़े बुजुर्ग फेस करते हैं वो क्या क्या है प्यारे बच्चों, लैक ऑफ लव, प्यार की कमी, उनको प्रेम नहीं मिलता है, and affection from their loved ones, उनके प्रिय लोगों से ही उनको प्यार नहीं मिलता है। Little or no access to medicine and health care and finding it difficult to secure their life and property, और उनको मतलब ना तो मेडिकल सुविधा मिल पाती है ना ही सिक्योरिटी मिल पाती है, ठीक। They have no work opportunities as a result of which they face financial problems. अब बुढ़ापे में काम थोड़े ना करेंगे मेरे भाई वो, तो बुढ़ापे में काम नहीं करेंगे तो इसकी वजह से क्या होता है, उनके पास में पैसा भी नहीं होता, ठीक है। They suffer from restricted mobility and have psychological problems. अब उनको क्या होगा, रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है कि ये नहीं करना वो नहीं करना। बेचारे के पास में रेस्ट्रिक्शन तो अपने आप आ जाते हैं ना मेरे भाई बुढ़ापे में, ठीक है, वो ज़्यादा घूम फिर भी नहीं सकते, काम नहीं कर सकते, पैसा कहाँ से आएगा। और फिर क्या हो जाएगा, उनके अंदर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, दिमाग की प्रॉब्लम आ जाएंगी ऑन अकाउंट ऑफ लोनलीनेस, अकेलेपन की वजह से, ठीक। तो improve the situation for the elderly, अगर आप इस सिचुएशन को इंप्रूव करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं मेरे भाई, government of India may consider enacting a law like many other countries have. अब कानून बना सकते हैं जैसे कि बाकी के देशों ने बनाया हुआ है, टू मेक इट कंपलसरी, कि ये कंपलसरी हो जाए बच्चों के लिए, to maintain and look after their parents, कि वो अपने बच्चों को अपने पेरेंट्स का देखभाल करे, and also establish the national commission for elderly person, और एक आयोग बना दिया जाए बड़े बुजुर्गों के लिए, ठीक है। एट द सेम टाइम उसी समय द फैक्ट्स रिमेन दैट, ये फैक्ट क्या कहता है, the real compulsion has to come out of the bonds of affection between parents and children. कि भैया मतलब कि देखो फिर से पढ़ते क्या कह रहा है, एट द सेम टाइम उसी समय द फैक्ट रिमेन्स दैट, अब फैक्ट तथ्य क्या कहते हैं मेरे भाई, द रियल कंपल्सन जो वास्तविक मजबूरी है, हैज टू कम आउट, वो बाहर आनी चाहिए of the bonds of affection between parents and children, कि किस वजह से पेरेंट्स और चिल्ड्रन दूर जाते जा रहे हैं, उसका मेन रीजन क्या है, वो बाहर आना चाहिए, बाहर आना चाहिए, ठीक। We would not be wrong in saying that, अगर हम ये बात कहें तो हम गलत नहीं होंगे, दैट इन इंडिया, इंडिया के अंदर the joint family system has made a powerful contribution in cementing the bonds of affection between the old and the young. मेरे भाई जो ज्वाइंट फैमिली पहले होती थी ना इंडिया के अंदर, जो पहले ज्वाइंट फैमिली सिस्टम होता था ना, उसने एक पावरफुल योगदान दिया है। सीमेंट का मतलब स्ट्रॉन्ग करना, बॉन्ड्स को स्ट्रॉन्ग करने में किन का मेरे भाई, किन किन के बीच में, ओल्ड लोगों के बीच में और यंग लोगों के बीच में पहले ज्वाइंट फैमिली रहती थी ना, तो भाई बॉन्ड्स भी बहुत अच्छे रहते थे, फैमिली बहुत अच्छे से रहती थी, आपको पता होगा ये बात, ठीक। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है, the twilight years are when one is. अब ट्विलाइट ईयर का मतलब क्या होता है, मिडल एज, यंग मैन या फिर ओल्ड एज। ओल्ड एज होती है। ट्विलाइट का मतलब होता है बूढ़े लोग, जो आखिरी के साल होते हैं ना प्यारे बच्चों, उसको ट्विलाइट ट्विलाइट बोला जाता है, ओल्ड, ठीक। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 क्या कहता है, the elderly do not feel. अब जो बड़े लोग होते हैं, एल्डर लोग होते हैं, वो क्या फील नहीं करते, अभी तो बोला था क्या फील नहीं करते प्यारे बच्चों, रिस्पेक्ट फील नहीं करते, उनको नहीं लगता कि उनकी रिस्पेक्ट की जाती है, रिस्पेक्ट की जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, what the elderly lacks, lacks का मतलब कमी होना, एल्डर लोगों के पास कमी किस चीज के प्यारे बच्चों, is security of life and property, are medicine and health care, is loneliness in their lives, are love and affection. What the elderly lack, अब एल्डरली लैक क्या करते हैं, लाइफ एंड प्रॉपर्टी, नहीं भाई प्रॉपर्टी का तो क्या करेंगे, medicine and health care, loneliness in their lives, love and affection, है ना।
बताओ क्या आएगा इसका आंसर, क्या आएगा? मुझे तो सारी चीजें सही लग रही है, मुझे तो सारी चीजें लग रही हैं सही। आप लोगों क्या क्या कहना है, आप लोगों का क्या कहना है बताओ जल्दी से, आप लोगों का क्या कहना है एक बार जल्दी से बताओ, पर फटाफट से बताओ। मेरे को तो सारी चीज़ें, मेरे को तो सारी ही चीज़ें सही लग रही हैं, बताओ। लेकिन मेन मेरे को क्या लग रहा है ना प्यारे बच्चों, मेन लग रहा है लव एंड अफेक्शन। क्योंकि देखो भाई लोनलीनेस तो है, लोनलीनेस की कमी का, सॉरी यहाँ पे कह रहा है कमी किस चीज़ की है, लोनलीनेस की कमी थोड़े ना है मेरे भाई, है ना। मेडिसिन और हेल्थ केयर की कमी बोल सकते हैं, लेकिन मेन चीज़ क्या है, love and affection, love and affection. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, only dash can keep the old united with the family. सिर्फ और सिर्फ डैश ही इनको जोड़ के रख सकते हैं। कौन जोड़ के रख सकता है? Joint family system. अगर ऐसा सिस्टम बन जाए ना कि ज्वाइंट फैमिली रहना है तो इससे हो सकती है चीजें सुधरे। और क्वेश्चन नंबर उन्नीस, which of the following is false. इन चारों में से कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है? The old love to live in extended families, most people, most old people are financially secure. कौन सा झूठ है आपको बताना है, झूठ कौन सा है आपको क्या बताना है प्यारे बच्चों, आपको बताना है कि इनमें से गलत कौन सा है, इनमें से गलत कौन सा है वो बताना है, गलत कौन सा। ठीक, अब जल्दी से देखो इनमें से ये बताओ कि गलत कौन सा है, गलत कौन सा है, बताओ गलत कौन सा है, आपको ये बताना है। The old love to live in extended family, गलत ये मेरे भाई कि मोस्ट पीपल फाइनेंशियल सिक्योर नहीं होते, नहीं होते, नहीं होते। ठीक, चलिए आगे बढ़ बढ़ते हैं, बढ़ते क्या है, खत्म हो गया हमारा आज का सेशन। ठीक, तो कैसा लगा आपको आज का सेशन बताएंगे सारे प्यारे बच्चे, सेशन को लाइक भी कर देंगे। ध्यान देना चैप्टर वाइज अपना ऐप पे चल रहा है, मात्र दो सौ रुपये में कोर्स है ssc MAKER का army agniveer बैच, जो कि ssc MAKER की ऐप पे आपको मिलेगा। ठीक, हाँ सारी चीजें आपको मिलेंगी, रिकॉर्डेड बैच है, class notes, extra faculty, doubt session सब कुछ रहेगा। ध्यान देना, इस बैच से जुड़ेंगे, पढ़ेंगे और सिलेक्शन लेंगे। ठीक, यूपी पुलिस वालों के लिए सिपाही बैच का क्रैश कोर्स मात्र दो सौ रुपए, झारखंड पुलिस वालों के लिए स्पेशल बैच है मात्र ढाई सौ रुपए में, और सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ तीनों चीज, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ के लिए प्यारे बच्चों संकल्प बैच टू पॉइंट जीरो मात्र पांच सौ रुपए में बैच आपको मिल रहा है। आरआरबी एलपी टेक्नीशियन वालों के लिए पायलट बैच मात्र साढ़े तीन सौ रुपए में। तो जो भी जिस भी एग्जाम की तैयारी करा उस बैच से जुड़े, पढ़े और सिलेक्शन ले। ठीक, रोज रात को आठ बजे अजय सर की क्लास होती है, एक दिन मैथ्स एक दिन रीजनिंग पढ़ाते हैं, एकदम बेसिक से पढ़ाते हैं। रोज रात को आठ बजे इनके साथ में जुड़ना है ssc MAKER के यूट्यूब चैनल पे। ये कुछ लिंक है एप्लीकेशन का, ठीक, Download कर लो, कोर्सेज वगैरह सब यहीं पे मिलेंगे। साथ ही साथ इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर पे फॉलो कर लो, ये यूट्यूब का लिंक इसको सब जगह पे। ठीक है, चलिए फिर आज के लिए इतना ही रखते हैं प्यारे बच्चों, कल फिर मिलेंगे सेम टाइम पे, तब तक के लिए सभी को thanks, thanks everybody, bye bye, Ram Ram.